नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. आज बनाएंगे पोहा से बहुत ही टेस्टी एक रेसिपी जो खाने में होता है बहुत ही स्वादिष्ट और ये बहुत हेल्दी भी है। तो रेसिपी बनाना भी बहुत इजी है और बहुत कम समय में बन जाता है। तो पूरा रेसिपी को लास्ट तक देखिए, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। तो चलिए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। पोहा के इस नाश्ता को बनाने के लिए मैं ले लिया हूँ 250 ml मोटा वाला जो पोहा है उसको, और इस पोहा को दो से तीन बार नॉर्मल टेम्परेचर का जो पानी है उस पानी से अच्छे से धो लेना है। मैं थोड़ा देखिए पानी लेके हाथों से अच्छे से इसको वॉश कर दे रही हूँ और इसमें जो एक्स्ट्रा वाला जो पानी था धोने के बाद उसको हम फेंक देंगे। तो ऐसा करके देखिएगा अच्छे से दो से तीन बार इसको अच्छे से धोने से ये जो है पहले से थोड़ा सा नरम हो जाता है। उसी टाइम पे इसके अंदर दे दिया 100 ml सूजी। आप लोग मोटा पतला कोई भी सूजी ले सकते हैं। और दे दिया इसके अंदर वन टीस्पून गेहूं का आटा, आधा टीस्पून नमक। तो सारे इंग्रेडिएंट्स को एक स्पून से देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया और दे दिया one tablespoon refined oil. Refined oil देना बहुत ज़रूरी है, इसमें क्या होता है जो डो बनेगा वो बहुत सॉफ्ट होता है। और दे देंगे वन टीस्पून खट्टा वाला दही। दही देने के बाद इसके अंदर दे दिया थोड़ा सा पानी और पानी देके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि इसके अंदर सूजी है। पानी देने से सूजी जो होता है पहले से थोड़ा फूल जाता है। और दे दिया आधा टीस्पून roasted jeera dhaniya और सूखा लाल मिर्च को मैं पाउडर बना के रखी थी, उस पाउडर को आधा टीस्पून दे दिया। और देने के बाद इसको 15 मिनट्स तक रेस्ट में रख देंगे। दूसरे तरफ मैं तीन उबला हुआ आलू ले लिया। आलू को एक पोटैटो मैशर से अच्छे से मैश कर देना है। और इधर मैंने ले लिया दो मीडियम साइज़ का प्याज को बारीक काट लिया, एक टमाटर को काट लिया, दो हरा मिर्च। गैस ओवन में एक नॉनस्टिक का पैन बिठा के इसके अंदर थ्री टेबल स्पून के करीब दे दिया रिफाइंड ऑयल। तेल गर्म होने के बाद दे दिया आधा टीस्पून साबुत जीरा, आधा टीस्पून दे दिया सरसों और थोड़ा सा curry leaves. तो इन तीन चीज़ों को अच्छे से इस गरम तेल के अंदर दो से तीन मिनट तक चला लेना है। और उसके बाद इसके अंदर जो मैं बारीक कटा हुआ प्याज और जो हरा मिर्च था उसको इसके अंदर डाल के इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो इसको फ्राई करने में तीन से चार मिनट तक टाइम लगेगा और इसको आप लोग लो टू मीडियम फ्लेम में फ्राई कीजिए। उसके बाद इसके अंदर दे दिया टमाटर को। तो मैं जो एक टमाटर को बारीक काट के रखी थी उसको दे दिया और दे दिया आधा टीस्पून स्वाद के हिसाब से नमक, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और आधा टीस्पून दे दिया roasted dhaniya, जीरा और जो सूखा लाल मिर्च का पाउडर था उसको डाल के थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया। पानी दे के इसको देखिए अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसके अंदर नमक है उसीलिए मसाला जो है वो जल्दी गल जाता है। तो देखिए मसाला का कलर भी थोड़ा धीरे धीरे चेंज हो गया और सूखता गया। इसी टाइम पे जो आलू को मैंने पोटैटो मैशर से मैश करके रखी थी उस आलू को इस मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिएगा आलू का कलर भी चेंज हो गया और मसाला से अच्छे से मिक्सड हो चुका है। ये जैसे आलू चोखा होता है ठीक ऐसा ही बन के रेडी होता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। और दूसरे तरफ जो मेरा पोहा का मिश्रण था उसके अंदर दे दिया थोड़ा सा dhaniya patta को छोटा छोटा पीसेस में काट के दे दिया। और ये जो फ्रेश वाला धनिया होता है इसका जो फ्लेवर आता है बहुत अच्छा आता है। पैन के अंदर थ्री टीस्पून के करीब दे दिया रिफाइंड oil और उसके बाद दे दिया थोड़ा सा आधा टीस्पून के करीब सरसों। तो सरसों देने के बाद जो पोहा का मिश्रण था उसको भी इसके अंदर डाल दिया और बर्तन में थोड़ा बहुत जो बच गया था उसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करके वो भी पैन के अंदर डाल दिया। इस पोहा के मिश्रण को चार से पाँच मिनट तक एकदम मीडियम फ्लेम में पकाना है। तो देखिएगा पोहा धीरे धीरे सूखता जाएगा और एक मैदे का जैसा डो होता है ठीक है वैसा बन के रेडी होगा। तो देखिए पोहा जो है मेरा बन के एकदम रेडी हो चुका है। मैं एक अलग एक बर्तन ले लिया, उसके अंदर इस पोहा को डाल के ठंडा होने के लिए रख दूंगी। तो देखिए ठीक ऐसा मैदे का डो वाला हुआ है। और दूसरे तरफ जो मैं आलू का चोखा बना के रखी थी उसको मैं थोड़ा हाथ में लेके ऐसा बॉल टाइप बना रही हूँ। तो देखिए मेरा बॉल बन के रेडी हो चुका है। और इधर जो पोहा का मिश्रण था वो भी ठंडा हो चुका है, उसको हाथों से अच्छे से चिकना कर दिया। और एक मैं छोटा सा ऐसा बोल ले लिया हूँ। आप लोग के पास कोई भी अगर छोटा वाला जो कटोरी है वो ले लीजिए और इसको तेल से अच्छे से ब्रश में ग्रीस कर दिया। और पोहा का जो मिश्रण था उसको इसके अंदर एकदम अच्छे से डाल के इसको एकदम चारों तरफ से स्प्रेड कर दिया। तो देखिए एकदम अच्छा सा एक लेयर बनाना है तो उसको पोहा का अच्छा का लेयर बना लिया। उसके बाद आलू का जो चोखा बनाई थी, बॉल बना के रखी थी, उसको इसके ऊपर डाल के फिर से जो पोहा का मिश्रण था उसको इसके ऊपर से डाल के पूरा कोट कर देंगे। तो इसको एकदम अच्छे से स्पून से दबा दबा के अच्छे से इसको चारों तरफ से इसको कोट कर देना है। तो देखिए कि एकदम इडली जैसा बन जाता है, मगर ये इडली नहीं होता है, इसके अंदर स्टफिंग रहता है आलू का। और देखिए मैं तीन ऐसा छोटा बोल में बना के रेडी कर दिया। उसके बाद मैं गैस ओवन में पैन बिठा के इसके अंदर पानी दे दिया और एक स्टैंड बिठा दिया। पानी थोड़ा गर्म होना स्टार्ट हो चुका है। इसी टाइम पे इस जो छोटा छोटा बोल था पोहा का मिश्रण वाला उसको इसके अंदर रख के इसको पाँच से छः मिनट तक एकदम अच्छे से स्टीम देना है। पहले दो मिनट ऐसे ही स्टीम दे दिया, उसके बाद इसको ढक के तीन से चार मिनट तक स्टीम देना है। तो देखिए ये जो मेरा ब्रेकफास्ट था पोहा का वो एकदम रेडी हो चुका है। इसको थोड़ा ठंडा करना है। ठंडा होने के बाद मैं एक नाइफ़ ले लिया हूँ और नाइफ़ से ऐसे चारों तरफ से इसको अच्छे से ऐसा डिमोल्ड करने से इजीली डिमोल्ड हो जाता है। और इसको थोड़ा ऊपर से टैप कर दिया, देखिए इजीली निकल आया। कितना बढ़िया सा बन के रेडी होता है दोस्तों। और खाने में इसका जो टेस्ट होता है आप लोग एक बार घर में ज़रूर बनाइए, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। और ये एक अलग तरीका टेस्टी वाला नाश्ता है और बहुत हेल्दी भी है। घर में छोटा से बड़ा सभी कोई बहुत पसंद करेगा। तो उसी हिसाब से मेरे पास जितना सारा पोहा का जो नाश्ता बनाया था, ठीक उसी हिसाब से देखिए मैं निकाल लिया। तो एकदम इडली जैसा बनता है, मगर इडली जैसा नहीं होता है खाने में, इसके अंदर स्टफिंग रहता है, खाने में बहुत बहुत टेस्टी बनता है। और ये आप लोग सॉस के साथ खा सकते हैं, हरा चटनी के साथ खा सकते हैं, जिससे मर्जी उसी से खा सकते हैं। तो देखिए मैं काट के आप लोगों को दिखा रही हूँ कितना अच्छा बढ़िया सा बन के रेडी हो जाता है, पूरा केक जैसा कट गया, बहुत ही बढ़िया। दोस्तों आज का मेरा ये रेसिपी आप लोगों को अगर अच्छा लगता है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत बहुत शेयर कर दीजिए। Bye bye.